मालख्यर थाना शेत्र के बालेटा गाउं में गुरु वर्स भे खीत पर तार बंदी का कारे कर रही लोगों पर कुछ लोगों ने हमला कर रहे एक व्यक्ति के अध्या कर दी और तीन लोग इसमें घायल हो गे दो जनों को अलवर रेफर कर दिया गया थाना परभारी सज्जन कुमार ने बताए कि बालेटा निवासी धरमचन जोगी महंदर हर्यों और राजेश खेत पर तार बंदी कर रहे थे इसी दुरान भडोली रोड निवासी रहमत मेव वे परिवार के अन्ने सदेतों ने उन पर हमला कर दिया धरमचन हर्यों महंदर राजेश गंभी रूप से खायल हो गये थे मालेखेड़ा सीएसी में धरमचन को डॉक्टरों ने म्रत भूशित कर दिया तथा हरियों प्वे महंदर को अलवर रैफर किया गया आरोपियों की गिरफतारी की मांग को लेकर पीडित परिवार वे विश्व इंदो परिशत तथा गोर रख्षा समीती के सदस्यों ने मालाख्याड स्थाने वे असकसाल के सामने धरना दिया थाना प्रभारी ने बताया कि आरोपि पक्ष के रहमत मेव को गिरफतार किया जा चुका है तथा उसके कबजे से पीडित परिवार की पिकप बे दो पाइक भी ब्रामत की गई है प्रेश शिक्षू IPS जेश्टा मेत्रीवे अडिशनल स्थी शिवराम बैर्वा ने मालाख्याड सीसी पहुँचकर गोर रख्षा समीती और विश्विंदू परिश सेइथ पीडित पर्ष्ट के लोगों को समझाया तथा रिपोर्ट के अनुसार आगे की कारे वाही का आश उन्होंने फायर की गोड़ी और लाठी फर्षी और त्यारों से इनको हम लगे आते हैं इनका चारों के लगी हैं सर इक एक स्वायर हो गया है तो जर्सार के मिले वुणते संविय के लिवाम के मज़ओं पड़ा कि दो दिशन अपने खेत पे तारवंद्धी कर रहे थे वह कोही ने था कि इतने लोग खतम हुए हैं कितने गायल हैं इनके दो दो बच्चे दो बच्चे सीरियस हैं जो यहां से रैफर कर दिये गए अलवर हैं और एक है जो अपने डेड वोडी मालक रही है और एक आपका डेड वोडी के बारे में क्या कहना अभी तक इसका पोस्ट माडम नहीं परिजनों के क्या कहना है कि अभी तक क्या कारवाई किये पोलिस थोड़ी एक तो वह टाइम पर लेटी गई जब जार वह हुई जब जार पर आपनी करी रही है